मित्रों चैमातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चैमातादी चरू लिखें मातारानी आप सभी का कल्यार करेंगी मित्रों वर्स दोहजाद 23 में दूसरी सोमवती अमवस्या कब है जानिये सही तीनवतारी क्या है पूजा करने का सुप महुड़त कब है पूजा पिधी क्या है और अमवस्यातिती कब सुरू होगी कब समाप्त होगी जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने स पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभे तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे स्या करेंगे मित्रों हिंदू धर्में सो मोती आमोस्या का बिसेस महत्तो होता है सो मोती आमोस्या के दिन भगवान भोले नात की पूजा की जाती है हिंदू कैलेंडर की अनुसार जो आमोस्या सो मुवार के दिन पढ़ती है उसे सो मोती आमोस्या काते हैं सो मुवती आमोस्या का ब्रत विवाहित मैलाएं अपने पती की लंबी आयू एहम दीरगहायू की कामना के लिए करती हैं। सो मुवती आमोस्या पर भगवान सिव, माता पार्बती और पीपल के पेड़ की पूजा करने का विधान है। ऐसी माननेता है कि सोमवती आमवस्या के दिन किये गए ब्रत, पूजा, पाठ, इसनान, दान का अच्छे होता है ऐसी माननेता है कि आमवस्या के दिन पीपल के पेर पर भगवान विश्रू का वास होता है इसलिए भगवान विश्डू की पूजा सोमवती अमवस्या के दिन करनी चाहिए इस दिन इसनान, दान, सब सर्वसेष्ट माना जाता है सोमवती अमवस्या के दिन पीपल की 108 बार धागा लपेट कर परिक्रमा करते हुए पूजन करना चाहिए सोमवती अमवस्या के दिन भगवान विश्डू का पूजन करते हुए धान, पान और खड़ी हल्दी को मिलाकर बिधान पूर्वक तुलसी के पौधे पर चढ़ाने से पूरे फल की प्राप्ति होती है मित्र अब आपको बतादे की वर्ष दोहज्यातेईस में दूसरी सोम वती अमवस्या 17 जुलाई दिन सोम वर्को मनाई जाएगी अमवस्या तिथी सुरू होगी 16 जुलाई तोहज्यातेईस को रात्रे 10 बज़कर आठ मिनट पर आम वस्याती थी खत्म होगी 17 जुलाई तो 23 को रात्री 11 बचकर अंठावन मिनट पर